Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम 9 और 10 मई 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। दोस्तों, कल हमारी क्लास नहीं हो पाई थी, इसलिए हमने कल के क्वेश्चन भी इस क्लास में ऐड किए हुए हैं, तो आप इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है। 2023 की थीम है everything we do comes from the heart, यानी हम जो कुछ भी करते हैं वह दिल से होता है। तो ये है 2023 की थीम। यह दिवस रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति के संस्थापक जीन हेनरी डुनेंट के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। दोस्तों, हेनरी डुनेंट का जन्म 8 मई 1828 को जेनेवा स्विट्जरलैंड में हुआ था और उन्हें 1901 में नोबेल शांति पुरस्कार भी दिया गया था। याद रखिएगा, नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले विजेता कौन थे? हेनरी डुनेंट। हाल ही में मनाए गए प्रमुख दिवस डिस्कस करते हैं। विश्व एथलेटिक्स दिवस 7 मई को, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 5 मई को, विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस 5 मई को, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस 4 मई को, कोयला खनिक दिवस 4 मई को, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई को, विश्व अस्थमा दिवस 2 मई को और विश्व टूना दिवस 2 मई को मनाया गया है। आप इस लेक्चर को लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में पूछा जाएगा आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। वेकफिट ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? यानी वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो एक्टर आयुष्मान खुराना वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। तो डायरेक्ट टू कंज्यूमर होम और स्लीप सॉल्यूशंस ब्रांड वेकफिट ने लोकप्रिय बॉलीवुड अभिनेता आयुष्मान खुराना को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। दोस्तों, अब हम हाल ही में नियुक्त किए गए कुछ प्रमुख ब्रांड एम्बेसडर डिस्कस करते हैं। तो अभी हाल ही में स्टार स्पोर्ट ने ऋषभ पंत को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। जियो सिनेमा ने रोहित शर्मा को, स्टार स्पोर्ट्स ने अभिनेता रणवीर सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इसके अलावा लक्सर ने विराट कोहली को, वायकॉम 18 ने एम एस धोनी को, पेप्सी ने रणवीर सिंह को, प्यूमा इंडिया ने हरमनप्रीत कौर को, एनएमडीसी ने निखत जरीन को, उत्तराखंड सरकार ने प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। फोर्ब्स की 2023 में सबसे ज्यादा कमाई करने वाले एथलीटों की सूची में पहले स्थान पर कौन है? Cristiano Ronaldo. तो दोस्तों, फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो दुनिया के सबसे अधिक कमाई करने वाले एथलीट बन गए हैं। उनकी जो संपत्ति बताई गई है वो है 136 मिलियन अमेरिकी डॉलर। दूसरे नंबर पर हैं फुटबॉलर लियोनेल मेसी।
दोस्तों, उनकी जो संपत्ति है वो है 130 मिलियन डॉलर की। और फिर इसके बाद हैं काइलियन एम्बाप्पे, जिनकी संपत्ति है 120 मिलियन डॉलर की। दोस्तों, आप इन एथलीटों के देशों के नाम बताइएगा कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के लिए खेलते हैं, किस देश से उनका संबंध है, लियोनेल मेसी का संबंध किस देश से है और काइलियन एम्बाप्पे का संबंध किस देश से है। तो ये आपके लिए होमवर्क है, आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। किस वर्ष के गणतंत्र दिवस समारोह के मार्चिंग दस्ता में सिर्फ महिलाओं को शामिल किया जाएगा? तो आने वाला जो गणतंत्र दिवस होगा 2024 का, तो उसमें जो मार्चिंग दस्ता होगा उसमें सिर्फ महिलाएं शामिल होंगी। तो 26 जनवरी 2024 को कर्तव्य पथ पर होने वाली गणतंत्र दिवस परेड में सिर्फ महिलाओं को शामिल किया जाएगा। परेड के अलावा मार्चिंग दस्ता, झांकी और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भी महिलाएं नजर आएंगी। दोस्तों, महिलाओं को शामिल करने का मतलब ये होगा कि महिलाओं का अधिकतम प्रतिनिधित्व होगा। ऐसा नहीं है कि उसमें पुरुष शामिल नहीं होंगे, यानी कि महिलाओं का जो प्रतिनिधित्व होगा वो सबसे अधिक होगा। तो ऐसा फैसला लिया गया है अभी हाल ही में। दोस्तों, अब हम गणतंत्र दिवस समारोह में होने वाली प्रमुख घटनाओं को डिस्कस करते हैं जो पहली बार हुई हैं। तो 2015 में देश के इतिहास में पहली बार तीनों सेनाओं, थल सेना, वायु सेना और नौसेना की पूरी महिला टुकड़ी ने इंडिया गेट और राष्ट्रपति भवन के बीच मार्च किया था। इसके अलावा 2019 में आर्मी डेयर डेविल्स टीम की कैप्टन शिखा सुरभि बाइक स्टंट करने वाली पहली महिला अधिकारी बनी थी। 2020 में कैप्टन तानिया शेरगिल पुरुषों की टुकड़ी का नेतृत्व करने वाली पहली महिला अधिकारी बनी थी। 2021 में flight lieutenant Bhavna Kanth parade में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बनी थी। 2023 में पहली बार नौसेना की टुकड़ी के 144 सेलर्स का नेतृत्व लेफ्टिनेंट कमांडर दिशा अमृत ने किया था। तो दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन्हें आप नोट कर लें। बंगाल की खाड़ी में बने साइक्लोन का नाम मोचा किस देश ने रखा है? आंसर होगा यमन। तो दोस्तों, यमन के द्वारा जो बंगाल की खाड़ी में बना हुआ है साइक्लोन, उसका नाम मोचा रखा हुआ है। देखिए दोस्तों, आप इंडिया का मैप देखते हैं तो यहां पर है बे ऑफ बंगाल, तो यहीं पर साइक्लोन बना हुआ है मोचा। तो इसका नाम किसने रखा है? यमन ने रखा है। भारत के मौसम विभाग के अनुसार चक्रवात मोचा जो है वो पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों, इसका नाम याद रखिएगा, मोचा जो है यमन देश ने रखा है। यह नाम लाल सागर तट पर स्थित यमन के शहर मोचा या मोखा के नाम पर रखा गया है। हिंद महासागर के तेरह देश चक्रवाती तूफानों के नाम तय करते हैं, यानी हिंद महासागर में जो भी चक्रवाती तूफान आते हैं उसके लिए तेरह देश जो हैं वो नाम तय करते हैं और फिर उनको बारी-बारी से रखा जाता है। तो इस बार जो हिंद महासागर या बे, बे ऑफ बंगाल में जो चक्रवाती तूफान आया है उसका नाम यमन ने रखा है। दोस्तों ये जो तेरह देश हैं जो हिंद महासागर में नाम रखते हैं साइक्लोन का, तो उनमें Bharat, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Maldives, Myanmar, Oman, Thailand, Iran, Qatar, Saudi Arab, UAE और यमन शामिल है। दोस्तों दुनिया के अलग-अलग स्थानों पर साइक्लोन का नाम भी अलग-अलग होता है। जैसे अमेरिका में अगर कोई साइक्लोन आता है तो उसका नाम होता है हरिकेन या उसे टारनेडो बोला जाता है। कैरेबियन सी में अगर कोई साइक्लोन आता है तो उसे हरिकेन बोला जाता है। चाइना सी में टाइफून, हिंद महासागर में ट्रॉपिकल साइक्लोन बोला जाता है, जापान में टाइफू बोला जाता है और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में विली विलीज बोला जाता है। इसके अलावा फिलीपींस में बगुइयो बोला जाता है। दोस्तों यहां पर बात आई थी यमन की, तो यमन जो है वो खाड़ी का देश है और सना जो है इसकी कैपिटल है। अगर हम बात करें यमन के पड़ोसी देशों की, तो इसके पड़ोसी देशों में सऊदी अरेबिया और ओमान शामिल हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए मॉक टेस्ट हमारे ऐप पर उपलब्ध हैं, आप उन्हें ज्वाइन करिएगा। हिंदी अंग्रेजी दोनों माध्यम में है। इसके अलावा daily current affairs का जो PDF है वो आपको ऐप पर मिलेगा। इसके अलावा हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन मर्यादा किस राज्य की पुलिस के द्वारा चलाया जा रहा है? तो ऑपरेशन मर्यादा उत्तराखंड की पुलिस के द्वारा चलाया जा रहा है। दोस्तों उत्तराखंड पुलिस के द्वारा एक विशेष अभियान ऑपरेशन मर्यादा शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य है उत्तराखंड के तीर्थ और पर्यटन स्थलों में स्वच्छता बनाए रखना। इस अभियान के अंतर्गत गंगा के तटों पर गुंडागर्दी और नशा करने वाले लोगों को तुरंत गिरफ्तार किया जा रहा है। पर्यटन स्थलों को प्रदूषित करने वाले लोगों पर जुर्माना लगाया जा रहा है। तो दोस्तों याद रखिएगा, ऑपरेशन मर्यादा उत्तराखंड की पुलिस ने शुरू किया है। सीमा सड़क संगठन यानी बीआरओ ने अपना चौसठवां स्थापना दिवस कब मनाया है? तो चौसठवां स्थापना दिवस मनाया है सात मई को। दोस्तों सीमा सड़क संगठन यानी बीआरओ ने सात मई 2023 को अपना चौसठवां स्थापना दिवस मनाया है। बात करते हैं बीआरओ की, तो दोस्तों यह रक्षा मंत्रालय के अधीन एक सड़क निर्माण एजेंसी है, यानी इसका काम सड़क का निर्माण करना है और उनकी सुरक्षा करना है। इसकी स्थापना सात मई 1960 को हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके वर्तमान में डीजी जो हैं वो है लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी। सीमा सड़क संगठन उत्तरी और पश्चिमी सीमाओं के करीब सड़क के निर्माण और रखरखाव के लिए जिम्मेदार है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। देश के पहले वायुसेना विरासत केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो देश का पहला वायुसेना विरासत केंद्र स्थापित किया गया है चंडीगढ़ में। कहां पर दोस्तों? चंडीगढ़ में। इसका उद्घाटन किसने किया है? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। उन्होंने centre for cyber ops and security की भी आधारशिला रखी है। दोस्तों भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र में भारतीय वायुसेना के विभिन्न पहलुओं को उजागर करने के लिए हेरिटेज सेंटर में कलाकृतियां, और सिमुलेटर और इरेक्टिव बोर्ड को भी शामिल किया गया है। यानी जो भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र होगा, इसमें भारतीय वायुसेना से जुड़े हुए जो विभिन्न पहलू हैं उनको इसमें स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में जेरेमी लाल निरुंगा ने कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों उन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। किसने? जेरेमी लाल निरुंगा ने। तो एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप यानी एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत के जो वेट लिफ्टर हैं जेरेमी लाल निरुंगा, तो उन्होंने 8 मई को जिंजू कोरिया में सिल्वर मेडल हासिल किया है। कौन सा मेडल जीता है दोस्तों? Silver medal. और यहां पर एक और क्वेश्चन बन गया हमारा कि एशियाई वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन जिंजू कोरिया में किया गया है। दोस्तों जेरेमी लालरिनुंगा की बात करें तो इनका संबंध मिजोरम राज्य से है और 2022 बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उन्होंने सड़सठ किलोग्राम भार वर्ग में स्नैच स्पर्धा में 141 किलोग्राम भार उठा करके यह पदक जीता है एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में। एक और भारत की वेट लिफ्टर है जिनका नाम है बिंदिया रानी देवी, तो उन्होंने 55 किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता है एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई इमारतों में गैस स्टोव के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला अमेरिकी राज्य कौन बना है? तो वो बना है न्यूयॉर्क। तो दोस्तों न्यूयॉर्क अमेरिका का एक राज्य है जहां पर नई इमारतों में गैस स्टोव और अन्य जीवाश्म ईंधन के उपयोग पर रोक लगा दी गई है और ऐसा करने वाला वह अमेरिका का पहला राज्य बना है। तो तीन साल के समय में नवनिर्मित घरों को पूरी तरह से इलेक्ट्रिक बनाने की आवश्यकता होगी, यानी वहां पर इलेक्ट्रिक स्टोव होंगे और जीवाश्म ईंधन से चलने वाले स्टोवों का उपयोग नहीं किया जाएगा। इस कदम का उद्देश्य न्यूयॉर्क की प्राकृतिक गैस पर निर्भरता को कम करना है और जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज का मुकाबला करना है। अमेरिका की बात आई है तो अमेरिका से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। तो अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की टीम में एक इंडियन अमेरिकन नीरा टंडन को घरेलू नीति सलाहकार के रूप में अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। अमेरिका वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना। जॉर्जिया में हिंदू फोबिया के खिलाफ अभी हाल ही में एक प्रस्ताव पारित किया गया था। जॉर्जिया भी अमेरिका का एक राज्य है और हिंदू फोबिया के खिलाफ प्रस्ताव पास करने वाला वह अमेरिका का पहला राज्य बना है। अमेरिका ने अभी हाल ही में भारत और चाइना के बीच जो मैकमोहन रेखा है उसको एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में मान्यता दी है। भारतीय अमेरिकी महिला न्यायाधीश हैं तेजल मेहता, तो उनको अमेरिका की एक जिला अदालत का पहला न्यायाधीश नॉमिनेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश का रहस्यमय अंतरिक्ष यान दो सौ छिहत्तर दिनों के बाद पृथ्वी पर लौटा है? तो दोस्तों ये जो स्पेसक्राफ्ट था ये चाइना का स्पेसक्राफ्ट था और ये दो सौ छिहत्तर दिनों के बाद वापस धरातल पर यानी पृथ्वी पर आ गया है। तो चीन की मीडिया ने अभी हाल ही में एक जानकारी दी है कि एक प्रायोगिक चीनी अंतरिक्ष यान दो दिनों के बाद कक्षा में रहने के बाद पृथ्वी पर लौट आया है। ठीक है दोस्तों, इसके बारे में ज्यादा जानकारी किसी को पता नहीं है, तो दोस्तों याद रखिएगा कि ये जो अंतरिक्ष यान था किसने भेजा था? चाइना ने भेजा था। अब हम बात करते हैं चाइना से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs की। तो डिंग लिरेन चाइना के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बने हैं। चाइना ने अभी हाल ही में फैनगियोन थ्री सैटेलाइट लॉन्च किया है। 20 अप्रैल को चीनी भाषा दिवस मनाया गया है और चाइना में H three N eight bird flu से दुनिया की पहली मौत हुई है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे, फिर जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे, लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल का पहला क्वेश्चन था, हाल ही में विश्व एथलेटिक्स दिवस कब मनाया गया? 7 मई को। किस राज्य में हिंसा भड़कने के बाद अनुच्छेद 355 लागू किया गया है? मणिपुर में। बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रशासक कौन नियुक्त किए गए हैं? P Krishna Bhatt. One day cricket में सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? बाबर आजम। किस देश के रक्षा मंत्रालय ने हिंदू देवी काली मां के आपत्तिजनक ट्वीट के लिए माफी मांगी है? यूक्रेन ने। उत्तर प्रदेश का पहला फार्मा पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा? ललितपुर में। फैशन मॉडल सिएना वियर का निधन हो गया, उनका संबंध किस देश से था? ऑस्ट्रेलिया से। सीबीएसई के द्वारा किस कक्षा के छात्रों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कोडिंग का कोर्स सिखाया जाएगा? 6 से 8 तक। नीरा टंडन को किस देश में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? अमेरिका में। ओडिशा भारतीय हॉकी टीम का किस वर्ष तक स्पॉन्सर रहेगा? 2023 तक। जब आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में डिस्कस करेंगे कुछ राज्यों के प्रमुख त्योहार। तो फ्लेमिंगो महोत्सव आंध्र प्रदेश में, धानु जात्रा महोत्सव उड़ीसा में, नुआखाई महोत्सव उड़ीसा में और अंतः प्रगणय महोत्सव तेलंगाना में, बोनालू और बुधकम्मा उत्सव तेलंगाना में, लाई हरोबा त्रिपुरा में, लोसार फागली महोत्सव हिमाचल प्रदेश में और देवसूर महोत्सव बिहार में मनाया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट त्योहार हैं, इन्हें आप नोट कर लें। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मिलते हैं कल के लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।